असलाम वालेकूम दोस्तों आपका राज गल्फ नीज में बहुत बहुत स्वागत है तो आज है पांच अप्रेल चौथा महीना दोजार बीस और आज की कोईत की कुछ एहम तरीन खबरें जो है वो आप तौम दोस्तों के साथ सेर करने वाले हैं तो अगर आप कोईत में रहते हैं और कोईत के हालास से वाखाबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियों को आप सुरू से लगर आकर आकर तक जरूर देखें दस्तों वीडियो बेसंद आए तो लाइक और सेर जरूर करें चले दो भी बढ़ते हैं अपडेट की तरफ दोस्तों पहली खबर यह है कि जिसा कि आप तुमाम दोस्तों को पता है कि illegal लोगों का जो काम है वो फरवानिया गवर्नेट में हो रहा है ऐसे मैं आप तुमाम दोस्तों को देखें कि अभी एक और सेंटर जो है वो ओपन कर दिया गया है जलेब अलसुएक एरिया में तो अगर आप जलेब करवा सकेंगे और जो सिंटर खोले गए है उसका जो अड्रेस में आप स्माम दोस्तों को बता दूं तक कि आगर आप इन इलाकों में रहते हैं तो आप इस सिंटर में जाएं नाकि आप फरवानिया जाएं जहां पर लेडिस लोग यानि कि जो मर्द हजरात हैं उनका लोगा जो काम होगा वो होगा जलेव अलस्वेक नैम बिन मसूद स्कूल बॉइस ब्लोक चार इस्टेट धाई सो यानि कि 250 इस्टेट पर ये काम जो है वो आप जाकर वहां पर करवा सकते हैं ये मदर्सा है जो कि अभी कुरोना वरिस के व वो किया जाएगा तो अगर आप फरवानिया नहीं जाना चाहते हैं या आप जलेव अलस्वेक लाके में रहते हैं तो आप यहां पर भी अपना काम को अंजाम दे सकते हैं टाइम से मैं सुबा के 8 बजिस से दुपहर के 2 बए तक दुस्तों अगली अपडेट यह है कि जिस जो नए करोना वर्स के केस सामने आए हैं उनमें से 25 केस ऐसे सामने आए हैं जिन्हें ये बीमारी थी जिसमें 17 इंडियन सहरी, 4 बंगलादेशी, 2 मिसरी, 1 एक इरानी सहरी सामिल है जबकि इन 25 लोगों के साथ, इन 25 लोगों के तालुक में रहने की वज़े से 37 दूसरे लो और कोईट में इंडियन सहरीयों को ये बीमारी जो है वो बहुती तेजी से फैल लही है इंडियन सहरीयों में तो आप तमाम दोस्तों जो है वो एक दूसरे के रूम पर बिल्कुल भी आय जाए नहीं और साथ में आपना सिप्टी और अपनी सलामती का खयाल जरूर रखें दोस्तों अगली खबर यह है कि वजारते तिजायत की टीम ने हावली गवरनेट में एक पानी की पाइप की दुकान पर छापा मारा और जब इन में जो सामान मौजूद थे उनकी जब तहकीकात की गई तो पता चला ये तमाम सामान जो थे वो चाइना का माल था और इन पर जो इस्टिकल लगे हुए थे वो जर्मनी और इटली का लगा हुआ था जिससे की ये तमाम सामान महिंगे कीमत में बेची जा रही थी जब वजाते तिजात के एहलकारों को इस हवाले से जानकारी मिली तो उन्होंने कारवाई करते हुए इस दुकान पर छापा मारा और इ